recording form तो मित्रो जैसा कि अभी हम बात कर रहे थे तो अब हम बात करेंगे आज सेमसंग के सेमसंग नी जो हमे 11 में टॉक बैक फराहम करवाया यारने के टॉक बैक हमें उपलब्द करवाया है वोईस असिस्टेंट की जगा है तो बिल्कुल जिस तरह वोईस असिस्टेंट लाजवाब था उसी प्रकारी टॉक बैक भी लाजवाब है कुछ जेस्चर आपको इसके अंदर बहुत ही अच्छे मिलेंगे तो कुछ जेस्चर बहुत ही अच्छे मिलेंगे तो आपको अनन्द आ जाएगा जरूर इस वीडियो को देखे शुरू से लेकर अंततक और प्रतिक्रिया दे अगर आप इसमें कोई भी कॉंटेंट मिक्स मिस कर देते हैं तो फिर आप जो टॉक बैक की कुछ फीचर है उनसे आप बंचीत रह जाएगे तो जरूर इस वीडियो को पूरा देखें लाइक करें नहीं करें आपकी मरजी है लेकिन इस वीडियो को जरूर पूरा देखें तो चलिए शुरू करते हैं हमारे पास होम स्क्रीन सेमसंग की आपके सामने है तो अभी हम यहां पर जो है उपलबदता खोड़ लेते सीधा है यहां पर मैंने शॉटकट मेनू बना आया इसका वह आपको बताएंगे कैसे बनाया है कि सुलबदा पर मैंने क्लिक किया अब ट्रांसलेट खोजें गूगल वाप की बोर्ड चेपा हुआ है वन यू आई सुलबदा बंद है कि सुलबदा से हम टॉक बैक को चालू यह बंद भी कर सकते है कि सुलबदा बटन कि एप स्क्रीन कि सेटिंग्स कि चौंटीस में सम उप्लबदा अज फोन हिंदी में रहेगा पिछली बार मैंने आपको अंग्रेजी में बताया था वन प्लस एट्टी और इस बार सैमसंग में हमां हिंदी में रखेंगे और आप हिंदी में सम देखेंगे इसको यकीन माने आपको बहुत ही अच्छे से टॉप्लबग समझाएगा हिंदी में अगर आप देखेंगे अच्छे से हो सकते हैं, अगर हमें होना है तो हमारी मात्र भाषा राष्ट्र भाषा से ही होना चाहिए, ताकि हम चीज को अच्छे से समझ सके, तो वही बात है, और मुझे बहुत गर्ब है कि मैं हिंदी का शिक्षक हूँ, और संस्कृत मेरी प्रिय भाषा है, तो इसी तरह मैं कुछ कोशिश कर रहा हूँ, हमारी राष्ट भाषा, हमारी प्राचीन भाषा की सिवा करने की, तो मुझे इसमें आनत भी आता है, तो इसलिए मैं मेरे डिवाइस भी सारे हिंदी भाषा में यूज़ करता हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं, हिंदी में करक्षा फोन क समझने का प्रेयास कीजिएगा, आप लोग भी हिंदी करके देखें कितना वज़ा आता है, तो इससे आपके इलेक्वेंस की जो आदत है वो भी छूट जाएगी, और हिंदी में समझने की कोशिश भी करेंगे, शुरू करते हैं, हम फोन यहां पर यूज़ कर रहे हैं, M31, Samsung M31, 8GB RAM, 128GB Storage के साथ, शुरू करेंगे, सबसे पहले हम देखेंगा यहां पर जेस्चर, कौन-कौन से जेस्चर से यहां पर हमें फराम किये गया है, तो सबसे पहले, Accessibility में खोल रखा है, देखते हैं क्या-क्या menu है, यहां पर एक अधिक विकल्प दिया गया है, तो आप इ Home Screen, Home Screen पर जोड़े, Home Screen पर जोड़े, आप इसे Home Screen पर भी जोड़ सकते हैं यहां से, उपलब्दुता को, हमारे लिए दो फंक्शन हमने ओन कर रखे है, Accessibility के लिहाद से, पहले इसने बताया, तो खोल के देखते हैं कौन-कौन से है, पहले, आपके लिए अनुशन से, उपर नेविगेट करें, आपके लिए अनुशन, आपके वारा उप्योग किये जा रहे, functions, शीर्शक, Talkback, Talkback हमों कर रहे हैं, अधिक दाने, बटन, बंद करें, उच्छ कंट्रास्ट, यह दोनों हमने, बंद करें, बटन, चीजें जो आजमानी चाहिए, हमें क्या-क्या, बिक्सवी वीजन का इस्तवाल किया जा सकता है, कारेवाही करने का समय, मूल्फंट भी, बॉल्फंट, गहरा मोड, बॉल्फंट, बॉल्फंट, गहरा मोड, गहरा मोड हमने यूज कर रखा हैं आपर, इनकी डार्क मोड, ठीक है, चलते हैं, यह सब पूरा हो गया आपर, अब हम ज्यादा accessibility पर बात नहीं करते हैं, मतलब accessibility पर बहुत सारे menu है, चलिए उस पर भी कोशिश करूँगा, अगर समय रहेगा तो बात करने का, हम बात करते हैं, जो वर्तमान में 11 जो अपडेट दिया है, टॉक बैक मलगी समसंग ने, तो उसमें क्या नई शुविधाएं दिया है, पहले एक बात का धियान रखिए का मित्र, अगर आप 11 में अपडेट करते हैं अपने फोन को, तो उसके बाद उपलबदता सेटिंग में जाकर उपलबदता को भी अपडेट करें, यानि कि एक्सेसिबिल्टी सेटिंग में जाकर आपको उपर उपर अपडेट दिखाई दिएगा उसका, तो वहां से से अपडेट कर ले, अपडेट आप देख सकते हैं चित्र इसका दिखाई दे रहा है उपर अब इसके बाद स्वाइब करेंगे टॉक बैक टॉक बैक चालू चालू है स्विच टॉक बैक शॉर्टकट उपलबता बटन पर टैप करें साइड और वॉल्यूम ज्यादा कुजिया दबाएं देखिए यहां तो उपलबता बटन पर टैप करें या साइड और जो है साइड और वॉल्यूम की कुझिया दबाएं अब देखिए उपलबता बटन पर हमने क्योंकि यहां पर नीचे इस फोन में मैंने भी आपको दिखा बटन है तो उस पर हम जैसे टैप करेंगे डबल टै करेंगे टॉक बैक ऑन भी हो जाएगा यह भी सुविदा आप कर सकते हैं नहीं तो सुविदा को चेंज भी कर सकते हैं इस पर डबल टैप करें साइड और वॉल्यूम ज्यादा कुझ यहां दबाएं टॉक बैक शुर्टकट उपलबता बटन पर टैप करें अपनी स्क्रीन के निचले भाग पर उपलबता बटन पर टैप करें अगर इससे बंद करना चाहता आप बंद कर सकते हैं इसको मैंने बंद कर दिया है वॉल्यूम ज्यादा और कमकुझियों को तीन सेकेंड तक दबा कर रखें वॉल्यूम ज्यादा और कमकुझियों को यहने की वॉल्यूम आपर डाउन की को दबा कर रखेंगे तीन सेकेंड तक टॉक बैक बंद या चालो हो जागा इससे मैंने ओफ कर रखा है और वॉल्यूम ज्यादा को जिया दबाएं अर्थात पावर की और वॉल्यूम ज्यादा की जो है इसको दबाएंगे तो टॉक्बैक बंद हो जागा चालो इसको मैंने चेक बॉक्स चेक कर रखा है यहाँपर ब्लू निशान दिखाई दी रहा है जो क्याएं तो बंद को जी जो है यहाँध है झालो कंवस Demo अलिकरण चेक किया गया है अल्ब में हमने बंद कर दिया खेल आउया है यह से बंद कर दिया इसको ुअब आगे चलते है यह तो उबभदबन इस पर आपको पता लग गया होगा कि पहले से ओटकट एडवांस सेटिंग में मिलता था लेकिन अब इसे यहां पर सेट कर दिया गया है, टॉक बेक के अंदर यह फीचर दिया गया है, ठीक न, आगे चलते हैं, यहां से आप टॉक बेक की सेटिक कोल पाएगे, और यहां पर इसके बिशे में कुछ लिखा है, तो वो पढ़ सकते हैं आप सेटिंग टॉक बैक इस्तेमाल करें, स्विच पर टैप करें, आपको हरे रंग का एक बॉक्स देखेगा, स्विच पर दो बार टैप करें, डश पुष्टी करने वाले मेसेज पर रोके पर टैप करें, इसके बाद रोके पर दो बार टैप करें, लंडिस्केप, देख आप तो आपको setting दिखाई दे रही होगी मैंने landscape mode पे किया है तो वह सकता आपको चलिए portrait ही कर लेते हैं तो यहां पर क्या-क्या option है वो देख लेते इस किया लगा उसमें सुविधाय बहुत कम दी गई है मलब कि जो Google द्वारा TalkBack फराम किया जाता है उसमें थोड़ी सुविधाय कम है हाला कि सुविधाय है वो menu में जाकर आपने को करना पड़ता है लेकिन इसमें इसा कुछ नहीं इसमें fingers का खेल है सारा तो देखते है टॉक बग के नए वर्जन में आपका स्वागत राइट सब्सक्राइब करेंगे चार में से एक पेज है क्या है पड़ते हैं आपको इस वर्शन में हाथ के नए और आसान जेस्ट हावभाव आसान मेलियो और वोईस कंट्रोल के साथ साथ दूसरी का इसों उधाय मिलेंगी अगल वो इस टूटियोरियल को पढ़ने में 5 मिनिट का समय लगेगा वह सकता हमें ज्यादा लगे कि हम अच्छे से समझेंगे इसको तो अब यहाँ पर स्वाइब करते राइट आगे बढ़ें बंद करें बंद करें तो हम आगे बढ़ें बटन, मैंने टैप किया यहाँ पर, हाथ के नए जेस्चर हावभाव, चार में से दो पेज, यानि कि चार में से चार पेज है, जिसमें से अबने दूसरा पेज पलटा है, माई ज़्या पेज, हमने देख लिया था, उसका और यहां पर कुछ जेस्चर इनों ने दिये हैं तो जेस्चर देखेगे सबसे पहले क्या है इसमें कुछ नए जेस्चर जोड़े गए हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह सैमसंग यूजर्स के लिए मैं आपको बता रहा हूं फिर से आपने अगर आपको दूसरा फोन है दूसरी कंपनी का इमाई या कोई और भी फोन तो उसमें जेस्चर कुछ जेस्चर परफॉर्म नहीं होंगे इसको आपको पहले बता देता हूं ठीक है ना तो आप सेमसंग यूजर्स के लिए काम कीजिए फिर हम उस फोन में भी देखें उसमें भी चुना जाता है इसमें भी कोशिश करेंगे उसमें अगर समय रहेगा तो तो शुरू करते हैं यहां पर देखें सबसे पहले किसी वीडियो या संगीत अप्लीकेशन में मीडिया को चलाने या रोकने के लिए दो उंगलियों से दो बार टैप करें इससे अभी आजमाएं किसी भी मीडिया को चलाते समय आप जिसे कोई मीडिया चला रहे हैं आपका कोई गाना चल रहा है तो अगर दो उंगलियों से आप डबल टैप कर देगे तो वो बंद हो जाएगा वहीं पर और दो उंगलियों से वापस से टैप करेगे तो वो ओन हो जाएगा तो देखते हैं मीडिया रुका गया या चल रहा है आम और पर इससे मौझूदा वीडियो या संगीत रुख जाएगा या चलने लगेगा ठीक है जाती रखने के लिए दाइं और स्वाइप करें जार आगला अगर टुटोरियल हम देखेंगे इसको बाद में बलगी पहले इसको परफॉर्म YouTube Premium YouTube Premium खाता खोजे बटन बदलाव किया जा रहा है YouTube में खो बदलाव किया रहा है यू इंगलिश यू एन जी बॉट शी एस एस म एम यू एस आय आई जी अड़़ जी एस मुट आप जाने है प्रहु नू कोपी राइट प्ले करके देखते हो के चोटा लंडिसकेप फुल स्कीन से बाह निखले इसको प्ले कर लिया है, देखिए, आपका आवास सुन्दी होगी, थोड़ तेज करता हूँ है, यह देखिए, NCS मुजिक चल रहा है, अब हम इसको डबल टैप करेंगे यापर, दो उंगलियों से, डबल फिंगर, डबल टैप, यह देखिए, डबल टैप किया, मैंने डबल से यह बंद हो गया, वापस से डबल टैप करेंगे, मुजिक सुन रहा है, आपको ला जवाब मुजिक के साथ, आप सुन रहे हैं, तो हमने देखा, इस तरह से इसको बंद किया जा सकता है, डबल ट्विंगर, डबल टैप, इसी प्रकार आप, अगर आपके पास, फोन में कोई मीडिया, मुजिक या कुछ भी है, तो उसको भी आप इसी तरह से बंद किया चालू कर पाएंगे, चलिए तो हुआ एक जेस्चर की बात, उसी प्रकार से अगर आप कॉल या फोन करते हैं, उसको उठाने के लिए भी ऐसा ही जेस्चर इसके अंदर है, तो वो हमने टॉक बैक का वापस अपन कर लिया, यह देखिए, और एक मज़ी की बात और हमने टॉक बैक में जांकर से चोड़ा था, वही पर आप्लिकेशन भी हाथ के इस जेस्चर हाव भाव का इस्तिमाल कर सकते हैं, उदाहरन के लिए, किसी फोन कॉल का जवाब देने या कॉल खत्म करने के लिए, इस जेस्चर हाव भाव का इस्तिमाल किया जाता है, हो सकता है कि हाथ का यह जेस्चर हाव भाव सभी एप्लिकेशन पर काम न करें, पूम, चलिए, इसने हमें यह का कि यह जो जेस्चर अभी जो हमें बताया इसने, आप फोन कॉल पर भी इसको इसको तो phone call पर करते हैं इस्तमाल हम connect करेंगे one plus eight T से मैं इस phone पर call करेंगा ना फिर हम इसे दो उंगलियों से call उठाने की कोशिश करेंगे और call काटने की भी कोशिश करेंगे तो one plus eight T मेरे हाथ में है लोग खोल लेते हैं कॉल कर रहा हूं मैं खॉल जा रहा है कॉल संदेश बेजें जीगर अस्विक्रेट संदेश चुनने के लिए दो कियों से उपर ड्राइग करें आने वाली कॉल यह call आ रहा है आप देख रहे होंगे अच्छे से आप मैं इसमें double finger से double tap करूँगा call उठ चुका है अब आपको इसके लिए एक सेकंड हलो हलो उस speaker oneplus के speaker में आवाज आ रही है मैं इसको speaker on कर लेता हूं ताकि आपको पता लगे मैंने speaker चालू कर दिया है अब देखिए हम बात करते हैं hello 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 phone उठ चुका है तो अब हम वापस काटने के कोशिश करेंगे इस phone को अब पहले मैं oneplus से इसको काटने के कोशिश करूँआ देखता हूं कटता है क्या double tap करेंगे डो उंगलियों से एक वान प्लस में फोन नहीं कटा तो फोन चालो अब बदस्तूर जारी है फोन अभी हम हमारे सेमसंग फोन पर यह इस जेस्टर इसमाल करते हैं डबल फिंगर डबल टैब कॉल कट चुकी है तो आपने देखा तो आपने देखा यह हमारा जो है बिल्कुल बहुत यह अच्छे से सेमसंग में यह जेस्टर काम करता है कि डबल टैब करेंगे कॉल पर तो उठ जाएगा स्क्रीन में कहीं भी डबल टैब करेंगे ऐसा नहीं कि आपको किसी पर्टिकुलर जगह पर करना है स्क्रीन में आप कहीं भी डबल टैब करें फोन उठ जाएगा वो भी दो उंगलियों से, एक उंगलियों से करेंगे तो कुछ नहीं होगा, दो उंगलियों से करेंगे, डबल टैप तो फोन कट भी जाएगा और फोन उठ भी जाएगा, तो देखा आपने किता, जबरदस्त जो है इसका जेस्चर है, आगे देखते हैं फिर, अगर आप टॉक बैक के बोल कर दिये जाने वाले सुझावों को कुछ समय तक नहीं पाना होते हैं, तो दो उंगलियों से टैप करें, देखी हा, अगर आप टॉक बैक में दिये की सुझावों को ज्यादा देर नहीं सुनना चाते हैं, तो दो उंगलियों से सिंगल टैप करें, तो कुछ कि आप बोल रहा है तो पूल करनाँ जैसे बूल रहा है रिखिय सब्सक्रेंFR आप भन है किया ऍलाइड एक्पाप है इस यहां पर काँगी यहां पर औल सवाइड है मैं यहांपर तो बता रहा है मैं वोटसेप पर जलता हूँ चलिए पूम वान यू वाट्साप सच कर एक मेसेज्ज यसको पढ़ते हैं सुनिएगा पर वर्ड किया गया एक मात्र पक्षी जो एक बाज को चोच मारने की हमत करता है वह रेवेन यह बाज की पर बैठता है और उसकी गर्ड़ पर अपनी शुना यह बोल रहा है इसको दो उगलियों से एक बार टैप करें एक बार टैप करें स्क्रीन पर कहीं भी तो वह तो वह प्रतिसाद करना बंद करतेगा और वापस बस एक उंगली रखिए फिर से बोलना सरु हो जाएगा कोई पड़ी टेक्स्ट कोपी करने के लिए तीन उंगलियों से दो बार टैप करें तो यह जो बोल रहा है टेक्स्ट कोपी करने के लिए तीन उंगलियों से दो बार टैप करें तो हम इसको देख लिए तेक्स्ट कोपी कर लिया गया है आम और पर इससे आपका चुना हुआ टेक्स्ट कोपी हो जाएगा टेक्स्ट कोपी कर लिया गया बोल रहा है तो अब हम देखते हैं अब यहां पर तीन उंगलियों से में तीन बार टैप करूँगा यह पेस्ट किया मैंने तीन उंगलियों से तीन बार पेस्ट हो गया तो मैंने कॉपी कि अब यहां से बोल रहा है देख लिया पूरा सुन लिजिए जैसे आपको एक चीज और दिखाता हुँ चलिए इसको हम डिलिट इसको हम हटा देते हैं अब यह प्रिपल प्रिपल बाट टैप किया तो यह टेक्स यहां पर इसने कोपी कर दिया कि मघल प्रिफ कर दिया अभी हम क्या करेंगे तो दॉड्व अमतर दोARY कि यह टिखाल पूर्य देश्वर्ट थी कि आप सब को अब यह दूख नहीं टेक्स अपनी कर दिन कीमाह происходит कोपी करने के लिए कोई टेक्स नहीं है पहले टेक्स करना पड़ेगा तर यह वट्सेप से करते हैं इसको फिर में बाद में आपको जब हम सेलेक्ट करेंगे टेक्स को तब सिखा हुआ यह टेक्स है देखेखेए एक मात्रपक्षी जो फॉट्ज है इसको त्रिपल बाज की पर बैठता है और उसकी गरदन पर अपनी चोट से काट इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता गार प्रसचीन हराए प्रचा में के ανड़ किया बिरै। शॉम बटन. फॉर्वर्ड किया गया. एक मांतर पक्षे दिल्ट अब वट्ण हरे है F रेवेन उह बड्षे अपर मैड़्च कप्या अबSt. कप्या ओप्युपर क्टा गया एक मत्र एक में जोड़् ड् И शिवरा त्रिक कि आप सभी को हार्दिक शुब कामना वापस जाएं बटन नेविगे व्याख्या करें बदलाव किया जा रहा है संपादन बॉक्स यहां पर फोल दिया आपके सामने लंडिस्केप सिंपल पेज है कुछ नहीं है इस पर बदलाव किया जा रहा है संपादन है कि अब करनी के सामने खुए जो च आपकी है और तीन इस तीन गॉल्य एंडिलों से दो बार टाप करेंगे तो क् मदीश करेंगे सबि physically खिशत pracy। यहां पर हमारे टेक्स्ट सेव है, हम इसको आगे प्रियूग करेंगे इस पर हो गया, हमने देखते हैं अगला टेक्स्ट काटने के लिए अपनी तीन उंगलियों से तीन बार टैप करेंगे, वापस सुम लेते हैं टेक्स्ट काने के लिए तीन उंगलियों से तीन टेक्स्ट काटने के लिए अपनी तीन उंगलियों से दो बार टैप करके रखें तीन उंगलियों से दो बार टैप करना है अपन को टेक्स्ट को चिपकाने के लिए तो चलिए करते हैं सुरी गल्थ बोल गया मैं तीन उंगलियों से दो बार टैप करके होल्ड करके रखना है डबल टैप एंड लॉंग प्रेस करेंगे तो टेक्स्ट कट जाएगा वहां से जहां पर लिखा है तो हम इसे काट के देखते हैं लेकिन अब यहां पर क्या दिक्कत है कि हमें पहले एक जिस्ट रोड देखना पड़ेगा साथ में चुनने वाला क्योंकि वह साथ ही हो जाएगा दोनों कि अपन कौन सा टेक्स्ट काट कर उसे डिलीट कर रहे है टेक्स चुनने वाला मोड चालू या बंद करने के लिए अपनी दो उंग्लियों से दो बार टैप करके रखें ठीक है तो अब मैं बाग को बताता हूं कैसे करना है तो सबसे बले हम टेक्स्ट को काटेगे तो टेक्स्ट को काटने के लिए हमें टेक्स्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा पहले पूम चार कोई अब हम क्या करेंगे डबल टैप और लोग प्रेस करेंगे आप चुने जाना मोर्ड चालू है चुने जाना मोर्ड हमारा चालू हो गया है ठीक है अब हम क्या करते हैं यह यह पर यहां पर हम कीबोड को ऊपन करते है या keyboard को open भी कर सकते हैं नहीं तो अपन कोई जूरुत नहीं है अब यह अपन जेश्चर लगाते हैं down, up, down then up एक उंगली से तो शब्द पर लाएंगे या paragraph पर लाएंगे हम जो लाइन में सेलेक्ट करने हैं ठीक है ना कोशिश करते है शब्द पर ले आया हमें मैं इसको एकदम शुरू पर ले जाता हूँ पहले या फिर हमें एक काम और भी कर सकते हैं इसमें एक जेश्चर लगा सकते हैं टेक्स्ट को शुरू से ले लेते हैं ना हम करसर को शुरूआत में ले आये हैं और अब हम एक एक शब्द को चुनते हैं देखिए मैं वाल्यम की का प्रयोग करूँगा यहां पर ठीक है ना ताकि आपको अच्छे से समझाए बात तो ठीक है अब यहां पर हम लाइन इसके कंट्रोल लिंक बोलने किदा टेक्स्ट पढ़िजा वर्ण शब्ड शब्ड आ गया है आप चाहे तो पूरी पूरी लाइन सेलेक्ट कर सकते हैं आप एक एक वर्ण भी चुन सकते हैं आपकी सुविदा है अगर आप वर्ण चुनना छब्रण चुन सकते है देखते हैं आफ से फbrand छुनेगों ज्यादा ब्हतर रहा डिक कि न één इस पैस को प्र う में हूं आपि कुछ चुना गया मैं वाल्य। करेंग्स कर हूँ हैं कि और देकि एक डिस टष्ड ररा हैं आफु सबीज कर दिश कर अचो तो आभी हम इसको डबल टैप और दो अंगलियों से ने, ने, क्या बताया था, तीन उंगलियों से डबल टैप करेंगे और होल्ड करेंगे, ठीक है, फिर ये कट जाएगा यहां से, कीबोर्ड चिपा हुआ है, जीबोर्ड दिकाया जा रहा है, तीन उंगलियों से दो बार टैप करके रखने वाले हाथ के जेस्चर, हाव भाव, काटें, काटा, काटा गया, महाशिवरात्र की आप सभी को हर्षिक, मैंने उपर वाला शप्त काट दिया है, बस इतना ही लिखा हुआ है, देखिए, मैंने बाकी पहले वाला काट दिया है, बदलाव किया जा रहा है, चुने जाना मोड चालू है, पारवती का आशिरवाद, आप सभी को हमेशा मिलता रहे, बाकी उपर वाला जो है, मैंने काट दिया, अब इसको कॉपी कर देते हैं, यही परी, तो ट्रिपल टैप, दो उंगलियों से तीन बार टैप करेंगे, पेस्ट करना है, तो यही पर ही पेस्ट कर देते हैं, तो तीन उंगलियों से तीन बार टैप करेंगे, इसमें वापस यही पर इसने चिपका दिया है, बढ़के देखते हैं, बदलाव किया जा रहा है, चुने जाना मोड जालू है महा शिवरात्री की आप सभी को हार्दिक शुब कामनाए भग्वान शिवेवन माता पार्वती का आशिरवाद आप सभी को हमेशा मिलता रहे सुबह आठ बज कर दिया था उसके बाद हमने जब वापसे पड़ा तो आया पार्वती की कृपा पर ऐसा लि अंगलियों से तीन बार टैप किया तो वह वापस यहीं पर पेस्ट हो गया तो आपने समझ गये कैसे चुनना है आपको एक चीज और बता दू इसमें देखिये कि हमने यह चीज तो देखी कि किस तरह से हम जैसे मापको फिर से वापस दोहरा देता हूं जहीं हो जो तीन उगलियों से दो बार टैप किया तो कोई भी वाक्य को हम कॉपी कर सकते हैं तीन उगलियों से दो बार टैप करने पार बटैप टेक्स्ट होना चाहिए वहां पर, तो तीन उंगलियों से दू बाद टैप करेंगे, तो वह टेक्स्ट कोपी हो जाएगा, जो भी टॉक्वेक क्या, अगर कोई अनॉस्मेंट भी हो तो उसको भी साथ में कोपी कर देगा, जैसा भी अपने वाटसप में देखा, आठ बजगे तो यह भी इसने कोपी कर दिया, अब इसके बाद पेश्ट करना हमको, तो तीन उंगलियों से तीन बार टैप करेंगे, स्क्रीन पर कहीं भी टैप कर सकते हैं, स्क्रीन पर करो, बस स्क्रीन पर कहीं भी टैप कर दो, तो यह आपका कोपी कर देगा इसको, अब उसके बाद ह हम इसको paste करना है, तो तीन उंगलियों से तीन बार हम tap करेंगे खाली प्रिष्ट पर जहांपर edit box होगा, edit box नहीं होगा तो वो copy नहीं होगा, वो उता देगा gesture काम का नहीं है, बलगी gesture आप perform नहीं होगा, तो तीन उंगलियों से तीन बार tap करेंगे, तो वो वाक्यां वहाँ पर paste हो जाएगा, वहाँ पर चिपक जाएगा, वहाँ पर आजाएगा, वह इसी परकार cut करना हमको, तो किसी भी वाक्य को काटने के लिए, या कोई शब्द को काटने के लिए, कि हमें पहले उसे चुनना पड़ेगा, क्योंकि या तो पूरा उसे चुने, पूरा चुनने का भी gesture है talkback में, लेकिन हम बात कर रहे हैं, इस Samsung के talkback की, तो हम क्या करेंगे, अगर हमें पूरा वाक्य चुनना तब उसका भी gesture है एक, तो उसका भी gesture में आपको भी बताता हूँ, double tab और long press से आप चुन सकते हैं, बहुत सारा select होता है, लेकिन वह वहीं select होता है जहाँ edit box नहीं होता है, उसको अगर वैसे select करना तब तो फिर आपको यह करना पड़ेगा, अगर edit box होगा तो आपको gesture लगाना पड़ेगा उसके लिए, तो आगे हो सकता, उसको कोई और gesture हो अभी देखा नहीं, मैंने आपको live भी बता रहा हूँ जू कर रहा हूँ, आपके सामने कर रहा हूँ, पहले मैंने perform नहीं किया यह gesture, तो अब हम बात करते आगे, तो यह क्य कर देगे, दो अंगलियों से क्या तीन कूंगलियों से, एक और फिर से देख लिए हूँ, तीन उंखलियों से, बिल्कुल, तीन उंखलियों से दो बार टैप करेगे और hold करकर रखेंगे, तो जो चुनने वाला चुना-जाना mode है, वो चालू हो जाएगा, चालू होने के ब आप चुन पाएंगे वह पूरा चुनने के बाद वह जो रेक जितना आप चुनेंगे वह हरी हो जाएगी रेखा थोड़े से पार्सली जो देख सकते अब हमको क्या करना है अब हमको एक सेकंड मैं जेश्चर गलत तो नहीं बता रहा हूं पहले मैं थोड़ा एक वर खुद क करना हूं इसलिए इसमें बदलाव नहीं किया जा सकताbli से अफाली में पर टेक्स्त चपकाने के लिए इन उंडियों से तीन बार टैप करें हाध के टेक्स्ट काटने के लिए अपनी तीन उंग्लियों से दो बार टैप करके रखें। अगर टेक्स्ट आपको चुननना है तो दो उंग्लियों से दो बार टैप करेंगे और उसे लॉंग्प्रेस करके रखेंगे तो वो टेक्स्ट सेलेक्ट हो जाएगा वो चुनने वाला मोड ओन हो जाएगा अगर आप उसे कट करना है तो तीन उंग्लियों से दो बार टैप करके और लॉंग्प्रेस करेंगे तो वो कट हो जाएगा टेक्स्ट वहां से paste करने का तो वही तरीका है, तीन उंगलियों से तीन बार tap करेगे, तो वह paste हो जागा, तीन उंगलियों से दो बार paste करेगे, तो copy होगा, तीन उंगलियों से दो बार tap करेगे, और अपना long press करेगे, तो वह cut हो जाएगा वहां से, और दो उंगलियों से दो बार tap करके hold कर तो क्या होगा दो उगली से दूबा टैप करके हुल करेगे तो हमारा टेक्स्ट जो सेलेक्ट होगा सेलेक्ट करना पड़ेगा हमको वो सेलेक्ट मोड में आ जाएगा फिर हमको हमें जेस्टर शब्द यानिकि पैरग्राफ वर्ण उस रिसाब से लाकर और फिर वाल्यम की इसकी साहता से हम टेक्स्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं पूरी लाइन भी सेलेक्ट कर सकते हैं जैसा भी आप सेलेक्ट करना चाहिए समझ गया होगे तो यहाँ पर हमें 2 चेस्टर मिले हैं इसके तीन जैसे दो उगलियों के जैसे दो उगलियों से एक बाद टैप किया हमारा जो है क्या होता है म्यूजिक बंद हो जाएगा इस तरह से मैंने आपको जैसे अभी बिताया और वापस से टैप करेंगे तो म्यूजिक चलू हो जाएगा उसी पर फोन पर अगर हम यह करेंगे परफॉर्म तो यह फोन पर भी लगू होगा और यह फोन को उठा भी सकेंगे फोन को काट भी सकेंगे तेक्स चिपका दूसरे अगर आप टॉक बैक के बोल कर दिये जाने वाले बंद करें बटन पीछे जाएं बट टॉक बैक के नए आपको इस वर्शन में हाथ के नए हो किसी वीडियो या संगीत अप्लिकेशन में मीडिया को चलाने या रोकने के लिए दो उंगलियों से दो बार टैप करें इससे प्रकार दो उंगलियों से एक बार टैप करने पर टॉक जो अनावाशक बोल रहा वो बोलना बंद भी हो जागा तो तीन उंगलियों से दो बार टैप करना है अब आगे चलते हैं इसी प्रकार आपको कोई टेक्स्ट कोपी करना है तो तीन उंगलियों से दो बार टैप करना है स्क्रीन पर कहीं भी तो टेक्स्ट कोपी हो जाएगा टेक्स्ट को पेस्ट करना है तो तीन उंगलियों से तीन बार टैप करेंगे तो टेक्स्ट पेस्ट हो जाएगा और इसी प्रकार तीन उंगलियों से दो बार टैप करके लॉंग प्रेस करेंगे तो चुना selector mode on हो जाएगा आपका मतलब कि जो sub the selection mode on हो जाएगा word selection mode उसको on करने के बाद आपको फिर gesture perform करना है down to up या up to down शब्द paragraph जो भी आपको लेना word यहनि कि अंग्रेजी में इसको बोलेंगे character word line paragraph इत्यादी तो उसमें जो भी select करेंगे select करके edit mode पे आएगे और उसके बाद में आपना volume की को right right करते रहिए cursor को शुरू से लेने का आपको gesture पता ही है उपर उपर तो cursor को पहले उपर ले ले talkback gesture लगा कर global context menu वहाँ पर यह कर सकते हैं नहीं तो वैसे तो अपने आप उसे उपर लाया जासता है या फिर उल्टा भी कर सकते है आप कोई दिक्कत नहीं है अगर आपका cursor end में है तो आपको volume को क्या करना है उपर की तरफ करेगे तो आगे जाएगा नीचे की तरफ करोगे volume को तो पीछे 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 वो सारा select कर लेगा वो उसी sequence में करेगा कोई दिक्कत नहीं होगा आगे पीछे नहीं होगा आपका text सही से copy कर देगा हूँ तो कैसे भी आप select करके और फिर उसे paste कर सकते हैं करने का तरीका मैंने भी आपको बताया तो यह gesture आपके अच्छे से समझ में आगे होँगे आगे चलते हैं देखिए कि अगर आप टॉक बैक के बोल कर दिया जाने वाले सुझावों टेक्स्ट कॉपी करने के लिए तीन उंडियों से दो बार टैप करें टेक्स्ट काटने के लिए अपनी तीन उंडियों से दो बार टैप करें टेक्स्ट काटने के लिए अपनी तीन उंडियों से दो बार टैप करके रखें टेक्स चुन्बने वाला मोर चालू या बंद करने के लिए अपनी दो उंगियों से दो बार टैप करके रखे आगे बढ़ें टेक्स पढ़े जाने से जुड़ेक पेज अगला पढ़ते हैं जैसे क्या रेक्तर की बजाए शबू की मलद से कुछ ढूंजना या टॉक बैक के बोलने की दर को बदलना पहला चरण टेक्स पढ़े जाने से जुड़ा अगला कंट्रोल चुन्बने के लिए तीन उंगियों से दाई और स्वाइप करें दूसरा चरण निविगेशन फोकस को आगे बढ़ाने के लिए या टेक्स पढ़े जाने से जुड़े कंट्रोल को नीचे अर्जस्ट करने के लिए एक उंगियों से नीचे की और स्वाइप करें इससे अभी आजमाएं तीन उंगियों से दाई और स्वाइप करें तीन उंगियों से दाई और स्वाइप करके किये जाने वाले हाथ के जेस्ट हाव भाव टेक्स पढ़ने से जुड़ा अगला कंट्रोल पहले उपर फिर नीचे स्वाइप करें टेक्स पढ़ने से जुड़ा पिछला कंट्रोल हाँ देखिए यहाँ पर text control यहाँ पर हमारे सामने आ गया है आप text control यहाँ से कर सकते हैं देखते कैसे करेगे आप तीन उंगलियों से right swipe करेगे शब इसे अभी line शीरशक control link बोलने किदा टेक्स्ट पढ़े जाने के लिए वर्ण शब लाइन ठीक है देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर तीन उंगलियों से हमें राइट की तरह swipe करना है तो राइट की तरह swipe करेंगे तो पहले paragraph जैसे पहले character word या थी वह आएगा अगर आप इस जिसर को दूसरे तरह किसे भी इस्तिमाल कर सकते हैं यसे अधियों आगे या तीन उंगलियों से पीछे भी कर सकते हैं तो ऐसा भी कर सकते हैं तीन उंगलियों को स्क्रीन पर कहीं भी ले जाएं देखिए पेराग्राफ आगया ना अब इसको मैं अगर बाईयो ले जाओ तो लाइन आगया देखिया ना ठीक है तो इस प्रेसे आप ला सकते हैं बहुत आसान है कोई दिक्कत नहीं है यह मैंने आपको दिखाया बहुत अच्छे से काम करा है इससे अभी आजमाएं तीन उंग्लियों आप इन में से हाफ के किसी जीस चक हाव भाव को उलट भी सकते हैं करें द्रस्पर जाने से जडेपे पिछले कंट्रोल को चुनने के लिए निविगेशन फोकस को पिछे ले जाने के लिए या टेक्स पढ़े जाने जाने यहिए कि अन्निय ना इस विदा देख ले चलिए यह तो उसमें पर बिल देख लिए इस नए मेल्यू को खोल सबते हैं इससे अभी आजमाएं इस मेल्यू को एकसेस करने के लिए आप पहाफ के मौजूदा जेस्चा हावभाफ का इस्तेमाल भी अब आप आवाज का इस्तेमाल करके इससे अभी आजमाएं इस मेल्यू को एकसेस करने के लिए आप पहाफ के मौजूदा जेस्चा हावभाफ का इस्तेमाल भी बहुत एच्छा जेस्चार इसमें तीन उगल्यू सापको सिर्फ एक बार टैप करना है दिखेंगे यह में जाविया फॉर्वर्ड किया गया एक मात्र पक्षी जो एच्छो एच्छो मुजिक चल गया था तो मैं बता रहा था आपको सारी तो देखिए क्या है कि आप अगर आप तीन उगलियों से सरफ एक बार टैप करेंगे स्क्रीन पर कहीं भी तो ग्लोबल कॉंटेक्ट मेन्यू खुल जागा हम खुल के देखते हैं तीन उगलियों से एक बार टैप करते हैं टॉक बैक मेन्यू खुल गया एक सकेंड में हमें कोई भी एल प्रकार का पहले डाउन करो फिर राइट करो जेश्चर बनाने की जूरतनी सीधा इसमें यह खुल गया है पर सीधा से आपके सामने ठीक है न तो ऐसे आप खुल सकते हैं यह सेंसंग की अक्सेसिबिल्टी की हैंडल कर सकें बाकी रेड्मी एमाई इन फोन्स में ऐसी कोई सुविदा फरहम नहीं की जाती है और यहां तक कि टच भी डंक से रिस्पांस नहीं करती है मैंने काफी सारे एमाई के फोन यूज किये हैं मैं वन प्लस 80 इस्तवाल करता हूं एक दूसरा फोन जो कि मैंने नहीं मिल रही जो सैमसंग S10 और यह नए वाले M31 में मिल रही है तो खेर सैमसंग सैमसंग ही है इसलिए मैंने इस पर अलग वीडियो बनाया है ताकि आपको समझ आए मेरी बात तो हाला कि यह जेस्चर उसमें परफोर्म किया सकते लेकि उसमें आपको ग्लोबल कॉंटेक् देंगे आपको तो अभी हम देखते आगे बोले गए निर्देशों का इस्तिमाल करके टॉक बैक को कंट्रोल करें आप बोलकर इस तरह के निर्देश दे सकते हैं देश कॉपी करो अगले आइटम से पढ़ो डैश सेव किये गए आइटम धूंधो डैश तेज बोले गए सभी निर्देशों की सुची के रद बटन इसमें जेश्चर बताएं इन्होंने कि आप यह बोल सकते हैं जो कहोगे वैसे वैसे कर देगा तो कुछ खास इसके अंदर जो सेटिंग से खोलता है मैंने आपको खोल के बताया था उस दिन तो इस पर वक्त नहीं खराब करेंगे अपन यह आप प्रफोन करके देख लीज आधारित है तो उससे आप लिख सकते हैं इसके अंदर तो इस पर एक वीडियो पर नलग बनाएंगे क्योंकि इसमें फिर मिक्स हो जाएगा सब कुछ तो हलांकि बहुत यह अच्छा पर लिख सकते हैं तो चलिए खैर खत्म करें बटन तो हमारा यह पूरा हो चुका है हमने देख लिए अच्छे से यह टूटूरियल था तो इसके अंदर हमने काफी अच्छे अच्छे जेस्चर देखें आपको भी अच्छे लेगे होंगे बहुत ही श्यांदार और जानदार जेस्चर अभी चलिए हम टॉक बैक में लिए टॉक बैक सेटिंग लिए टॉक बैक में मौझूद नई सुविधाए अबने देख लिया ओडियो शीर्शक लिखाई को बोली में बदलने की सेटिंग ज्यादा सब्द बोलने वाले सेटिंग पासवर्ड बोले आवाज और वाइब्रेशन वह सब मिक्स कर लिए उन्होंने कंट्रोल में युए कंट्रों मैंने इस्ते माली बहाशाय यूद्व इंग्लिश ब्रेयी पदो के लिए आइकॉन आम और पर सबसे नीचे दाय काई में होता है पर टैप करें टॉक बैक से जुड़ा ब्रेल की बोर्ड चुने अगर आपको की बोर्ड स्विच करने का विकल्ट नहीं दिखता तो गूगल की बोर्ड जी बोर्ड इंस्टॉल करें ठीक है तो यह आप वहां पर क्लिक दीक करके उसे ओन कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है पैटके करकर इसे अंकर सकते हैं humility की बोर्ड देखी 타ip के लिए इस्तिमाल की जाने वाली भाशाएं unified English Braille यूनिफाई इंगलिस ब्रेल डाइप स्पैनिश का चेक किया गया unified English अरब jazz ओके बटन रद बटन दबाए गए सभी बिंदूओं को शामिल करने वाला माइड दबाया गया हर बिंदू इन्पुर्ट का हिसा है भले ही एक बिंदू का है दूसरे बिंदूओं से पहले चायर दिया गया हो चालू है स्विच अच्छ यह एक दो बिंदू से जैसे अपने टाइप करते हैं उसी तरह आप से चलता है यह डिल टाइप टाइप टाइटर होता है उसी तरह से काम करेंगा यह बिंदूओं की जगे बदलने वाला माइड इसे बिंदू टाइपिंग से जुड़े सुझाव टाइपिंग एको सभी अक्षार और शब्द पढ़े हाली का बटन वापस जाएप बिल्कुल बहुत अच्छा आगे देखते हैं तुटोरियल सायता बहतर सेटिंग इसके अंदर एक निया विकल्प दिया में बहतर सेटिंग इसको खोल लेते हैं बहतर सेटिंग ऊपर कंट्रोल शीर्शक फोकस संकेतक है इसका आप कलर चेंज कर सकते है आपर कों कों से कछर के दिश्चेंग नहीं किया गया नारंटी रेडियो बटन क्रीड़ और लार्टीयो बटन शेक नहीं किया गया बीला रेलियो बटन पीला है ग्याने क्या घरिया विए आपके मताबिक लेवल यानि कस्टमर लेवल एक टैप से चालू करना एक टैप से चालू करना यहां पर देखिए पहले यह वोईस एस्टिटेंट में उपर फीचर मिला करता था एकल टैप टैपिंग जो कि आज का लब इसके इस बहतर सेटिके कि एडवांस सेटिंग में आपको मिल जाएगा आपको जब टॉक्पै को ओन करेंगे वहां सेटिंग कोलेंगे वहां सेटिंग में आपको टैपिंग मिल जाएगा तो इससे होगा क्या कि आप एक बार टैप करेंगे टाइप हो जाएगा नहीं तो क्या होता है कि डबल टैप क चेक कर देते हैं अगर नीला हो जाता है तो इसका मतलब आपका जो है जेच्चर इसमें मतलब आप एक बार सिंगल टाइपिंग से काम कर सकते हैं वो तोड़ा ज्यादा बढ़िया रहता है सिंगल टाइपिंग वाला कीबोर्ड शॉर्टकर डेवलापर सेटिंग डेवलापर चुका उससे जुड़ी जानकारी सुलब्ता इवेंट लॉग इंफिल्टर करें प्रदर्शन के आंक्रे चालू करें विंडो घोशना में होने वाली पहचानी गई बोली को बोली आउटपूट दिकाए बंध है चाल चालू कर लेते हैं चालू चूकर उससे जुड़ी जानकारी तो यह option टॉक बैक के अंदर मिलते हैं वापस निज्टानीती वापस जाए यूटोरियल और सहायता बेहतर सेटिंग Galaxy Store में Talkback खोलें Galaxy Store में Talkback खोलें आप यहाँ पर Play Store में आता है लेकिन Samsung में Galaxy Store पर Talkback खोलता है वह दिखा दें आपको Galaxy Store उपर नेविगेट करें बटन आट स्थापित किया गया बटन स्थापित किया गया ने कि कोई अपडेट है इसका है नहीं अभी यहाँ पर यह Galaxy Store में Talkback में दिखाई देता है Talkback Samsung Electronics को Ltd सब ही आयों के लिए Talkback Samsung Electronics को Ltd यह मलगी Samsung Electronics को Limited की तरफ से Talkback फरहम किया गया हमें तो यह Talkback अलग है उससे थोड़ा तो जो अलग चीजे थी वहने आपको बता दी बहुत अच्छा वापस Galaxy Store Control शीरशक वापस One UI Home तीन का एक पेज चार का चार पेज एपस स्क्रीन चार का चार चार का दो पेज चार सेटिंग्स सेटिंग्स एपस समान उपलब उपलब्धता के बारे में पंद्रम हमसे संपर्क करें स्थापिज सेवाए पांच सेवाए अब हम स्थापिज सेवाए देख लेते हैं स्थापिज सेवाए मैंने Android accessibility स्वीट इस्टॉल किया वाए लेकिन वहां पर टॉक बेक नहीं है अब आपर सब कुछ ही ऑप्चन रहे गए हैं दो दिखा देता हूं आपको यह आप ओन कर सकते हैं यहांसे इसको ओन कर लेंगी तो इस फंक्षन को प्रारम करने या रोकने के लिए स्क्रीन के नेचरे भाग में उपलब्धता बटन पर टैप करें अली का बटन वापस जाएं वापस लुए सुलबता मेन्यू शॉर्टकाट सुछ सुलब्धता मेन्यू शॉर्टकाट स्विच सेटिंग्स सुलब्धता मेन्यू उपलब्धता बटन पर टैप करें अपनी स्क्रीन के नेचरे भाग पर उपलब्धता मेन्यू कि इससे फाइदा यह होता है देखे मित्रों कि यहां पर हमको सब चीजे ही मिल जाती है कुछ तो उपर नीचे उंगली करने की जूरत निए बस यहीं पर आपको मिल जाएगा देखिए क्या क्या उप्चिन बिल जाते हैं आवाज कम करें बटन गुगल असिस्टेंट सुलबता सेटिंग यहां से खोल सकते आप पावर बटन के विकल्प मिल जाएगे आवाज कम करें बटन बढ़ाएं बटन आ में इस्तिमाल किये गए लोई बड़ाएं इस्क्रिकस्टी का और्म संहें करें प्रें की रोशनी पढ़ाएं रूक्रीन जाका व्यक्यी एकसा 3 पस इस पर टैप किया है यह हमारी सूचना है खोल दी इसने एक मिनाशी आपको कुछ नहीं करनेगी जो रहते हैं अब यह सुलपता का जो बटन है इससे आप स्क्रीन शॉट ले सकते हैं इस पर क्लिक करते हैं स्क्रीन शॉट लेगा इस चीज का तो बहुत ही अच्छी चीज आप वाप से एक्सेशिबिल्टी में जाकर इस सभी फोन में सुईदा अवेलिबल है चिंता ना करें सभी फोन में मिल जाएगी आपको चाहे कोई भी कंपनी का फोन हो सुलप्ता मेन्य को चालू कर ले ताकि आपको काफी सारे जो आवाज कम करना ज्यादा करना वॉल्यम कई वर क्या होता आगे पिछे काम नहीं करता सही से या फिर अपना जैसे बोलते ना सूचना है अपन दो उंगलियों से करते हैं तो टच सही बार के नहीं होती है तो दि बोटन के जस्ट राइट में मिलेगा मनेगी फोन के राइट साइड में तो आपको इस पर क्लिक करते ही आपकी सिलपता मेन्य खुल जाएगा उसमें आप वालियम भी बढ़ा सकते हैं गूगल असिस्टेंट को चलू कर सकते हैं और भी बहुत सारे काम सूचना है बढ़ा स सकते हैं स्क्रीन की रोशनी को कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं और अपना पावर विकल्प खोल सकते हैं स्क्रीन शॉट ले सकते हैं तो इस तरह के जश्चर आप इसमें यूज कर सकते हैं तो आशा आपको अच्छा लगा होगा सैमसंग के बारे में तो वन प्लस के हम फिर उसमें एडिट मोड में जाएंगे और वहाँ पर कॉपी पेस्ट भूत वस्वा आपको पताईए उसमों बताने कि मुझे जरूरत है नहीं तो आशा आपको इस वीडियो अच्छा लगा होगा अगर कोई कमी रहेगी यह वीडियो में तो मुझे जरूर बताएं आपको दोस्त संदीप कुमाश श्यर्मा आज वीडियो में म्यूजिक मैंने नहीं लगाया ताकि आप अच्छे से समझ सकें बहुत बहुत धन्यवाद म अवीडियो नहीं पुर्फ लेको बहुत पर दोड़त वीडियो दीटों झाल झाल